Hi all, welcome to our channel. So guys, आज की रीडिंग हम करेंगे uh, जो नो कांटेक्ट में है, मैरिड अनमैरिड ये सब के लिए है, ठीक है। तो जो नो कांटेक्ट में है ये रीडिंग उनके लिए है। तो uh, ये एक जनरल रीडिंग है और हर बात रेजोनेट करे कोई ज़रूरी नहीं है, ठीक है। और जिनको पर्सनल रीडिंग लेनी है व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करें। पर्सनल रीडिंग फ्री रीडिंग नहीं होती है, ठीक है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रीडिंग्स। इस यूनिवर्स गाइड मी। मेरे पास eight of pentacle sorry eight of cups का कार्ड है। सो कार्ड्स दिख रहे हैं आपको। एट ऑफ कप्स का कार्ड है यहाँ पे मेरे पास। मैं पहले कार्ड्स निकालूंगी, उसके बाद जो है ना एक्सप्लेन करूंगी आपको, ठीक है। वाओ, फोर ऑफ वैंड्स का card, wow, wheel of fortune, five of cups, okay. और है मेरे पास the hierophant, okay, seven of swords, queen of swords, oh my god, king of swords. दोनों की एनर्जीज पूरी एकदम हम्म ना मैं कम ना आप कम, वो वाली है सिचुएशन यहाँ पे। दोनों ही जिद्दी, ईगो दोनों में। <laughs> सो, चलो अब मैं बताती हूँ आपके पर्सन की करंट फीलिंग क्या है। बॉटम ऑफ द डेक मैंने नहीं देखा, यहाँ पे द मून का कार्ड है, bottom of the deck, okay. So sad वाली एनर्जीज यहाँ पे दिख रही है, नो कॉन्टैक्ट वालों के लिए है ये रीडिंग, मैं फिर बता दूं। तो यहाँ पे आपके पर्सन बहुत ही सैड हैं, ठीक है। और साइन मैं बता देती हूँ, वाटर साइन है, फायर साइन है, यहाँ पे ऐसे व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है तो यहाँ पे सारे ही साइन है। फायर साइन है, वाटर साइन है, एयर साइन है, पेंटिकल्स नहीं है यहाँ पे। हम्म चलो अर्थ साइन यहाँ पे इन कार्ड्स में नहीं है, ऐसे ये कार्ड है तो सारे ही साइन हो सकते हैं। साइन कोई इंपॉर्टेंट नहीं करता अगर रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करती है तो। चलो फिर आ, आपके पर्सन जो है ना बहुत ही सैड हैं, बहुत ही ज्यादा सैड। उनको लग रहा है ना कि चीजें खत्म हो चुकी हैं, अब आगे बढ़ना चाहिए। देखो ये वाली एनर्जी, ये वाली एनर्जी और ये वाली, तीनों ही कार्ड्स। सो तीनों ही कार्ड्स में सैड वाली एनर्जी है। आपके पर्सन जो है ना बहुत ही ज्यादा सैड हैं, बहुत बहुत ही ज्यादा सैड मुझे दिखाई दे रहे हैं। इनका दिल टूटा हुआ है, आप दोनों बात नहीं कर रहे हो ना, इन्हें तकलीफ हो रही है, बहुत ही तकलीफ हो रही है इन्हें।
आप दोनों में हाल फिलहाल में हो सकता है किसी का ब्रेकअप हुआ हो या किसी किसी का जो है ना बहुत टाइम से ही सेपरेशन चल रहा हो, ठीक है। और आपके पर्सन को भी तकलीफ हो रही है आपसे अलग होकर के, आपसे दूर रह के। कहीं ना कहीं इनके दिल में जो है ना एक गिल्ट जो है ना वो है, गिल्ट भी महसूस हो रहा है इनको कि मुझसे ये कैसे हो गया, मैंने ये क्या कर दिया, इस टाइप की जो है ना एनर्जी है इनके, ठीक है। ब्रेकअप, दर्द, तकलीफ सब हो रहा है इन्हें। <laughs> और यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है, तो ये जो है ना खुद को मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं। देखो ये जो है ना आपके पर्सन न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं, मतलब ये आगे बढ़ने की सोच रहे हैं, अपनी लाइफ में न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं। ये सैड वाली एनर्जी से जो है ना आपके पर्सन निकलना चाहते हैं और आगे बढ़ना चाहते हैं अपनी लाइफ में। लेकिन यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स का कार्ड है, तो ये कार्ड भी जो है ना मुझे यही बता रहा है कि आपके पर्सन यहाँ पे बहुत ही पेन में है और इन्हें ऐसा लग रहा है ना कि चीजें अब सही नहीं हो सकती हैं। निगेटिविटी जो है ना, निगेटिव सोच रहे हैं आपके पर्सन, चीजें अब सही नहीं हो सकती हैं, अब कुछ नहीं हो सकता है, ऐसी फीलिंग है। ये आपकी हो सकती है क्योंकि एनर्जी वाइस वर्सा होती रहती है, सो ये वाली फीलिंग आपकी भी हो सकती है। आगे का कार्ड में देखूं तो आप लोगों के रिलेशनशिप में मुझे यहाँ थर्ड पर्सन भी दिखाई दे रहा है, थर्ड पार्टी सिचुएशन भी है, लेकिन बहुत कम लोगों के लिए है, ठीक है, क्योंकि आ, यहाँ पे जो कार्ड्स है ना उसको देख के मैं बता रही हूँ, ठीक है। और आपके पर्सन मुझे यहाँ पे सेल्फिश दिख रहे हैं और झूठ भी बहुत बोलते हैं, बातों को छुपाते हैं, क्लियर नहीं बोलते हैं, हमेशा आपको फंसा के ही रख देते हैं। क्लियर एक होता ना कि आपने कोई कुछ बोला कि हाँ शादी करना है या नहीं करना है, तो वो ना हाँ बोलेंगे ना ना बोलेंगे, बस बीच में ही अटका के छोड़ देंगे, ठीक है। ऐसी है इनकी, क्लियरली बात नहीं करते, छुपा छुपा के बात करना, झूठ बोलना, ठीक है, ऐसी है इनकी एनर्जी कुछ लोगों के लिए, <laughs> ठीक है। और कुछ लोगों के पर्सन मुझे यहाँ बहुत ही अच्छे पोजीशन पे दिखाई दे रहे हैं। आपके पर्सन एक टीचर हो सकते हैं, एक बहुत ही अच्छे गाइड करने वाले हो सकते हैं और प्रिंसिपल हो सकते हैं। <laughs> ठीक है, साइंटिस्ट भी हो सकते हैं आपके पर्सन, डॉक्टर, ठीक है, कुछ ऐसा है इनका जो है ना, आ, मुझे दिख रहा है ना कि ये अपने आप को जो है ना ये मूव ऑन करने की कोशिश करने में जो है ना ये इन्होंने जो है ना खुद को कनेक्ट कर लिया है। मतलब स्पिरिचुअली जो है ना ये अवेकनिंग कर रहे हैं, ये या फिर आप दोनों की एनर्जी में से किसी की एनर्जी ऐसी है जो अपने आप को जो है ना नेचर से कनेक्ट कर रहा है, खुल के जो है ना अपने आप को फील कर रहा है। अब ग्रोथ आ रही है आप लोगों में, आप लोग की अवेकनिंग हो रही है कुछ लोगों के लिए, ठीक है। और यहाँ पे और मुझे कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके पर्सन जो है यहाँ पे शादी का भी कार्ड मुझे दिख रहा है, तो यहाँ आप या फिर आपके पर्सन जो है ना, आप दोनों की मैरिज मुझे दिख रही है, एक साथ दिख रही है दोनों की मैरिज। ट्विन फ्लेम कार्ड, आप लोग की मैरिज होगी, आप लोग के पर्सन जो है ना यहाँ पे मैरिज के बारे में भी सोच रहे हैं। देखो यहाँ पे ये तो है ना इलेवन इलेवन, सो ट्विन फ्लेम हो सकते हो आप लोग, सोलमेट हो सकते हो, क्योंकि यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है मेरे पास, ठीक है। यहाँ पे मुझे दोनों में ही जो है ना ईगो दिख रहा है, आप में भी उतना ही ईगो है जितना आपके पर्सन में है। ना आप झुकना चाहते हो ना आपके पर्सन झुकना चाहते हैं। प्रॉब्लम यहाँ पे हो रही है क्रिएट। आप भी एकदम बैठे हुए कि नहीं भाई मुझे तो कुछ नहीं करना, और आपके पर्सन भी ऐसे है ना कि नहीं मैं नहीं करने वाला कुछ, मैंने बहुत कुछ कर दिया और मैं तो अब कुछ करने ही नहीं वाला, ऐसी वाली एनर्जी है इनकी। <laughs> ठीक है, ईगो वाली, एकदम एटीट्यूड, एकदम अपने जो है ना ये हो सकता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में भी हो आपके पर्सन, आईपीएस भी हो सकते हैं, बहुत अच्छी खासी पोजीशन है आपके पर्सन की। और आप लोग भी वही उसी फील्ड में भी हो, उसी फील्ड में आप लोग भी हो। सो दोनों के पास जो है ना अथॉरिटी है यहाँ पे, और दोनों के दोनों ही जो है ना बस बैठे हो शांति से कि आप ऑफर करो या फिर मैं तो नहीं करने वाला, आप ही करो, ठीक है, ऐसी वाली एनर्जी है। लॉयल मुझे आप दोनों दिख रहे हो, दोनों ही लॉयल हो। अब कहोगे कि अभी तो आपने थर्ड पार्टी कहा, तो थर्ड पार्टी का मतलब मैंने कोई गर्ल या बॉय थोड़ी कहा, <laughs> उनकी फैमिली भी तो हो सकती है ना, उनका जॉब भी तो हो सकता है ना।
तो करंट फीलिंग की मैं बात करूं तो देखो अभी आपके पर्सन जो है ना कुछ टाइम के बाद एक्शन लेंगे, अचानक से एक्शन लेंगे, क्विकली क्विकली एकदम कहेंगे कि नहीं बस हो गया, अब चलो भाई एक्शन लेते हैं, सही सही टाइम में टाइम जो है ना ये आ चुका है, अब एक्शन लेना चाहिए वरना देर हो जाएगी। ठीक है, तो आपके पर्सन एक्शन लेंगे, बहुत ही जल्द एक्शन लेंगे और आप लोग का जो है ना रीयूनियन होगा, आप दोनों की बातें होंगी, आप दोनों की मैरिज होगी, आपने जैसा सोचा है वैसा होगा, लेकिन ये सही टाइमिंग पे ही होगा। आपके पर्सन सही टाइमिंग का वेट कर रहे हैं और आप भी कहीं ना कहीं जो है ना यही वेट कर रहे हो कि सही टाइम आने पे जो है ना सब चीज सही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे तो मुझे यही दिख रहा है कि आपके पर्सन आपके पास वापस आने वाले हैं, आपसे बात करने वाले हैं और मैरिज भी दिख रहा है क्योंकि यहाँ पे फोर ऑफ वैंड्स का कार्ड है। तो नो कांटेक्ट वालों के लिए जो तो है ना वो बहुत ही अच्छी बात है भाई कि अब आपके पर्सन वापस आने वाले हैं। देखो यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स का कार्ड है। मैंने कहा ना कि ये ईगो में बैठे हैं, ईगो है इनके पास, और आप मैनिफेस्ट कर रहे हो ना तो वो मैनिफेस्टेशन भी काम कर रही है। वो खुशियाँ जो आप डिजर्व करते हो अपने लिए वो अब आपको मिलने वाली है। आपकी खुशियाँ आपको ही मिलेंगी, ठीक है, जो आप डिजर्व करते हो। आपका दिल टूटा हुआ है ना, देखो आप तकलीफ में हो, देखो ये जो है ना एनर्जीज आपके पर्सन की भी एनर्जी ये हो सकती है, उनका हार्ट ब्रेक हुआ है। देखो आप उनकी करंट फीलिंग ही हम चेक कर रहे हैं ना, देखो इनको कितनी तकलीफ हुई है, बहुत ही ज्यादा तकलीफ, बेचारे दर्द से तड़प रहे हैं। देखो यहाँ पे द टावर का कार्ड आया, सेपरेशन, अचानक से अलग हुए थे आप लोग, इनके पास चॉइसेस थी, राइट डिसीजन नहीं ले पाए ये। यहाँ पे देखो थर्ड पार्टी सिचुएशन है, तो यहाँ पे आपके पर्सन जो है ना, आपके पर्सन ने आपको धोखा दिया, अचानक से ही चल दिए, बस झोला उठाया और चल दिया, <laughs> वैसी वाली है। अचानक से कुछ बताया भी नहीं और अचानक से सब चीज बंद हो गई आप लोगों में, ठीक है। और आपके पर्सन के पास चॉइसेस हैं, चॉइसेस थी उस समय, आपके अलावा भी आ, कुछ होगा, मतलब उनकी फैमिली ने उनकी शादी के लिए कुछ जो है ना आ, लड़का या लड़की देखा होगा, ठीक है।
और इस वजह से उस समय वो कोई खास डिसीजन नहीं ले पाए। इस वक्त आप लोग इस वक्त आ, मतलब जिस वजह से आप लोग नो कांटेक्ट में चले गए, आप लोग नो कांटेक्ट में हो, सेपरेट हो गए एक दूसरे से ना चाहते हुए भी, फैमिली की वजह से, अपने डिसीजंस की वजह से, क्लियरिटी ना होने की वजह से, ठीक है। तो वो क्लियरिटी जो है ना, क्लियर कुछ भी नहीं था आपके पर्सन को, उतना एहसास ही नहीं था कि वो आपसे प्यार करते हैं, इसलिए उस समय उस, उन्होंने जो है ना डिसीजन नहीं लिया, कोई डिसीजन नहीं लिया और अचानक से ही आप लोग अलग हो गए, ठीक है। तो और कार्ड्स देखते हैं हम। टू ऑफ सॉर्ड्स, देखो कितनी एनर्जी आई है ऐसी। आपके पर्सन उस समय ना क्रॉस रोड पे खड़े थे, जब आप दोनों अलग हुए ना, आपके पर्सन क्रॉस रोड पे खड़े थे, उन्हें समझ में ही नहीं आ रहा था कि क्या सही है क्या गलत है, क्या मैं क्या डिसीजन लूं, सही का या गलत का, मतलब किसकी तरफ मैं डिसीजन लूं। एक तो इनके पास चॉइसेस हैं, चॉइसेस थी उस समय, और उन चॉइसेस की वजह से वो क्रॉस रोड पे खड़े हो गए थे कि एक आप थे और एक दूसरी तरफ फैमिली थी, और उस समय वो वही डिसाइड नहीं कर पाए, आपके साथ इनजस्टिस किया उन्होंने, ठीक है। देखो फैमिली, फैमिली आ गई ना, मैंने कहा था कि फैमिली है, देखो फैमिली आ ही गई। यहाँ पे फाइव ऑफ वैंड्स का कार्ड है। फैमिली की वजह से जो है ना आप दोनों का सेपरेशन हुआ है, और उनकी वजह से ही आप दोनों का जो है ना ये टावर, आप दोनों के बीच में टावर गिरा, आप दोनों अलग हुए। फैमिली नहीं चाहती थी कि आप दोनों की मैरिज हो, फैमिली ने दूसरे जगह आप दोनों का रिश्ता देख रही थी, आपका भी या फिर उनका जो है ना किसी एक का जो है ना या दोनों का ही रिश्ता कहीं देखा जा रहा था अलग अलग। फैमिली बीच में आ गई और आप दोनों को ना चाहते हुए भी अलग होना पड़ा। और अब आपके पर्सन को एहसास हो रहा है, रिग्रेट फील हो रहा है कि मैंने ये क्या कर दिया, इसलिए जो है ना इनकी ये वाली फीलिंग है, आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं आपके पर्सन, खुद को मूव ऑन करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन होगा नहीं उनसे, क्योंकि आप लोग का रियूनियन यहाँ लिखा हुआ है, आप लोग की मैरिज लिखी हुई है, तो ये गॉड ने लिखी है तो वो तो होना ही है, वो तो कोई बदल ही नहीं सकता। तो ऐसी है एनर्जी इनकी, ठीक है, नो कॉन्टेक्ट वालों <laughs> ठीक है। और जो मैरिड है ना उनके लिए तो अच्छी बात है भाई, उनके पर्सन आपके पास पर्सन जो है ना आपके पास ही आने वाले हैं, कहीं और जाने वाले हैं नहीं वो, ठीक है। चलो ये तो हो गई उनकी करंट फीलिंग। अब देखते हैं आपके पर्सन आपको क्या कहना चाहते हैं, देखते हैं क्या क्या उनके दिल की बात क्या क्या निकलती है, क्या कहना चाहते हैं, क्या कुछ कहना चाहते हैं, देखते हैं हम।
सो हम्म चलो ये कार्ड्स मैं देखती हूँ पहले। ये जो है ना गाना, कब तक चुप बैठे अब तो कुछ है बोलना, कुछ तुम बोलो कुछ हम बोले ओ ढोलना, वो गा, गाना मैंने खो दिया आपको। देखो इन्हें एहसास हो रहा है, मैंने कहा ना कि इनके इनको रिग्रेट फील हो रहा है, और देखो मैंने खो दिया आपको, मैसेज भी दो रहे हैं, बोल रहे हैं वो आ, मैं डरता हूँ कि कुछ न, हो ना जाए। तो इन्हें कोई ना कोई जो है ना डर है इनके अंदर बैठा हुआ है कि कहीं कुछ गलत ना हो जाए, ठीक है, आपके साथ इनके साथ, इसलिए इन्होंने सोच के जो है ना कोई डिसीजन लिया होगा उस समय। आप मेरा वेट कर रहे हो मैं जानता हूँ, देखो ये जानते हैं कि आप उनका वेट कर रहे हो और इसलिए जो है ना ये वापस भी आएंगे। अटैचमेंट, तो दोनों के बीच में जो है ना अटैचमेंट है, स्ट्रांग अटैचमेंट है। मैंने कहा कि ट्विन फ्लेम हो आप लोग, सोलमेट भी हो सकते हो। मैं खुश नहीं हूँ, देखो ये खुश नहीं है, देखो ये एनर्जीज, मैंने आपको पहले ही बताया, एकदम दुखी है ये आपके पर्सन। मैं आपको खोना नहीं चाहता, ओ my God, खोना नहीं चाहता। <laughs> सो ये रही आपके आपके पर्सन की मैसेजेस कुछ उनकी तरफ से आपके लिए। सो uh, गाइस मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में, जिनके साथ ये रीडिंग रेजोनेट करती है, जिनको मेरी रीडिंग्स अच्छी लगती है प्लीज़ इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। तब तक मिलते हैं अगले रीडिंग में, तब तक के लिए खुश रहो, टेंशन मुक्त रहो, ठीक है। <laughs> तो तब तक के लिए बाय।